नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप यह रक्षाबंदन स्पेसल एपिसोड है तो इसमें बनाएंगे हम फैनी की सेमाई तो इसके लिए मैंने कड़ाई ले लिए और इसमें डाल दिया है थोड़ा सा घी और अपनी सेमाई जो फैनी की सिमाई है उसको अकोरेंगे थोड़ा सा जो ताकि कोई चीज इसमें छूटे ना आपकी तो चलिए यह सिमाई को हम थोड़ा सा भून लेते हैं यह देखिए कलर आ गया इसमें अलग थोड़ी सी अलग कलर आ गया इसमें और इसी स्टेश पर हम चाशनी डाल देंगे यह चाशनी मैंने पहले से बना के रखी हुई थी और चाशनी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिलाएंगे मैंने चाशनी डाल दिया और मैंने मिला लिया इसको अच्छे से यह देखिए चाशनी इसलिए डाली है कि थोड़ी शॉप्ट हो जाएंगी और अब इसमें मैंने ड्राइफूट डाले हैं जो काटके रखे हुए थ चिरोंजी है और थोड़े से बदाम है यह मैंने सारी चीज काट लिए और पिस्ता हम थोड़ा सा बाद में उपर इसमें डालने के लिए अलग से रख दिया मैंने तो यह हमारे पास मावा मावा हम इसमें गिसके डाल देते हैं क्योंकि इससे तेस्ट अच्छा आ जाएगा औ तो इसमें थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगी बर्फी तो इस वएसे हम मावा डालेंगे इसमें इसको मिला लेते हैं अच्छे से इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगता है फटावड बन जाएगी और आप जिसको भी खिलाएंगी वह आपकी तारु तारीफ जरूर करेगा और जरूर पोछेगा आपसे कि आपने कैसे बनाई है यह तो यह जरूर बनाईगा अपने घर में रक्षा बंदन पर यह देखिए मैंने थाली में गी लगा के रखा हुआ था अब इसमें डाल देते हम यह अपनी सिवाईया इसको फैला लेते हैं अच्छे से यह देखिए और अब मैं इस पर डाल देते हूं थोड़े से अपने पिस्ता और काजू इनको दोनों को फैला देंगे अच्छे से इस पर जो कि अच्छे से चिपक जाए यह बर्फी में यह देखिए सेट होने के लिए हम आदे घंटे के लिए से फ्रिज में रख देंगे जो कि ठंडी हो जाए और फिर बाद में हम इसको काट लेते हैं इसको बर्फी को इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और थोड़ी अलग तरीकी की बर्फी बनती है यह तो आप जरूर बनाईगा अपने घर में रक्षा बंदन पर यह देखिए कि जल देल दी काट लेते हैं इसे कट प्रफी यह देखिए यह पीसिस निकल चुके हैं इसके यह देखिए कितनी सुन्दर लग रही है न वर्फी अमारी यह देखिए अगर आपको वीडियो अच्छी लोगी है तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और यह वीडियो शेर भी जो कि यह बर्फी बना सके और इसका आनंद ले सके